अस्सलाम वालेकुम, welcome to shinaya news. उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। यूके की इंतहाई दो अहम अपडेट्स को लेके आप लोगों की खिदमत में हाजिर हुए हैं और आप लोगों के साथ शेयर करेंगे, जो कि UK home secretary Priti Patel ने एक और नया बयान जारी किया है और इसके अलावा दूसरी जानिब बेल्जियम ने यूके को गैर कानूनी महाजरीन के हवाले से क्या कहा है, इस खबर को भी आप लोगों के साथ शेयर किया जाएगा। तो इसलिए वीडियो को मुकम्मल आखिर तक देखिएगा और वीडियो को आगे अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए ताकि वो भी यूके के हालात और वाक़यात से बाखबर रह सकें। तो चलिए शुरू करते हैं आज की अहम तरीन अपडेट का सिलसिला। के होम सेक्रेटरी Priti Patel ने एक और बयान जारी किया है जिसमें कहा गया है कि ऐसे ममालिक जो हमारे साथ एग्रीमेंट नहीं करेंगे असाइलम सीकर्स और क्रिमिनल इमिग्रेंट्स को एक्सेप्ट करने के लिए, तो उन ममालिक से अगर वो मुआहिदा नहीं करते तो उनके शहरियों के तमाम वीज़ों को कैंसिल कर दिया जाएगा। तो ये एक वाज़ेह तौर पर यूके होम सेक्रेटरी की जानिब से धमकी दी गई है ऐसे तमाम ममालिक को जिनके साथ वो एग्रीमेंट करना चाहती हैं। जैसा कि अब यूके यूरोपीय यूनियन से अलहदा हो चुका है तो इसलिए वो ख़ुद से अब मुख्तलिफ़ ममालिक के साथ अपने मुआहिदे भी कर रहा है। मतलब अगर यूके की होम सेक्रेटरी अगर किसी भी मुल्क जैसा तुर्की या बेल्जियम या मज़ीद जो ममालिक हैं वगैरह के साथ अगर वो मुआहिदा करती हैं इस जानिब से, तो अगर वो उस मुल्क को कहते हैं कि जो क्रिमिनल इमिग्रेंट्स हैं या फिर जो फेल्ड असाइलम सीकर्स हैं उनको एक्सेप्ट करो, तो अगर वो मुल्क कहता है कि हम नहीं करेंगे एक्सेप्ट और ये एग्रीमेंट नहीं करेंगे, तो फिर यूके हुकूमत यानी कि Priti Patel उस मुल्क के शहरियों के वीज़े कैंसिल करने के हकदार होंगे। तो अब ये कहा गया है Priti Patel की जानिब से ये धमकी एक किस्म की दी गई है, उनकी जानिब से पूरी दुनिया को ये धमकी दी गई है तमाम ममालिक को। तो अब ये मंसूबा भी बनाया जा रहा है होम सेक्रेटरी Priti Patel की जानिब से। वाज़ेह रहे नए कवानीन के तहत बरतानी हुकूमत के लिए ऐसे अफराद को मुल्क बदर करना अब आसान हो जाएगा। दूसरी जानिब बेल्जियम ने बरतानिया की जानिब से यूरोप से बरतानी हदूद में दाखिल होने वाले गैर कानूनी महाजरीन को वापस लेने से इनकार कर दिया। बेल्जियम की जानिब से इनकार का ये फ़ैसला बरतानी होम सेक्रेटरी Priti Patel के राब्ते करने पर किया गया है। बेल्जियम के असाइलम के वज़ीर ने जवाब में बरतानी होम्स मिनिस्टर को आगाह किया कि ब्रेग्जिट के बाद महाजरीन की वापसी का डबलिन एग्रीमेंट ख़त्म हो चुका है, जिसके बाद बरतानिया यूरोप के साथ किए गए साबका ताउन के मुआहिदों का फ़ायदा नहीं उठा सकते कि इसने खुद यूरोप से अलहदा होने का फ़ैसला किया है। वाज़ेह रहे कि डबलिन एग्रीमेंट बरतानिया और यूरोप के दरमियान वो मुआहिदा था जिसके नतीजे में बरतानिया किसी भी ऐसा मुल्क जहां अक़वाम मुत्तहिदा के कवानीन के तहत असाइलम हासिल करने वाले अफराद की जान को ख़तरा ना हो।
की सरजमीन पर आने वाले महाजरीन को वापस भेजा जा सकता था। बरतानिया का कहना है कि मुख्तलिफ रियासतों खसूसी तौर पर चैनल अबूर करके आने वाले 90 परसेंट महाजरीन पड़ोसी ममालिक फ़्रांस और बेल्जियम से आते हैं। इन ममालिक को महफूज मुल्क होने के बाइस वापस लेना चाहिए। थी अहम तरीन अपडेट्स जो आप लोगों के साथ शेयर की गई हैं। उम्मीद करती हूँ कि आपको पसंद आई होगी। इसी के साथ मिलती हूँ फिर मैं आप सबसे लेटेस्ट अपडेट में। तब तक आप सब अपना बहुत ख्याल रखिएगा। Thank you. खुदा हाफिज़।